हलो फ्रेंड न्मस्ते और आप लोग कैसे उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे मस्तों तो दोस्तों एक नया पडेट आया है कि अधार से पैंकाड को लिंक कराना है तो इसका अगर जिसका पैंकाड बना हुआ है वो अपना पैंकाड या-करल नहीं तो इसके लिए पहले 30 मार्च को लाड़ेट भी है, पैनकार्ड अधार से नहीं लिंक करते हैं, तो आने वाले समय में आपका खाता ट्रांजिक्शन रोग दिया जाए, आपका खाते पे बैन लगा दिया जाए, आप अगर ज्यादा से ज्यादा पैसा निकालना चाहते, पैसा भी नहीं निक्याल स का और जो लोग जिनका पैनकार्ड से अधार नहीं लिंक है, वो अवस्थ्ट करने आने वाले समय में, सरकार क्या प्रकेशिया लाएगी, क्या रूल्स लाएगी, या पैनकार्ड जहां एक हजार रुपे लग रहा है, आने वाले समय में कितना पैसा लगेगा, इसको कुछ कुछ बता नहीं सकता, तो आने वाले समय में कितना पैसा लगेगा हमको भी नहीं मालूम है, लेकिन अभी 2022 में यह फिरी होता था, लेकिन 2023 क्या रूल जब से लगा, 2023 में मार्श 31 तक अगर आप नहीं लिंक करते हैं, 2022 तक फिरी था, मार्श उसके बाद 1000 सुल्क के साथ लिंक क्या रूल है, क्या मकसद है, अब यह तो नहीं कोई बता सकता, लेकिन अभी जो प्रक्रिया है, तो हम दिखाते हैं आपको, तो आप जाएगा NSDL की साइड पे, जा करके, तो इस पे सबसे नीचे आईएगा, तो सर्च करने के बाद, यहीं पे मिलेगा आपको, पैन एंड आधार लिंक स्टेटस, तो पैन एंड आधार लिंक स्टेटस पर करते हैं, तो दोस्तों अभी सर्वर इसका बहुत ज़्यादा, सर्वर अनेबल बता रहा है, मतलब सर्वर बहुत बिजी है, और इसी करद यह सर्वर खुल नहीं रहा है, तो जो जो लोग, जिन के अंदर लिंक करा लें अन्था आपको एक हजार से उपर का जुर्बाना भरना पड़ जाएगा तो आप लोग रात में साइड चले या कब चले साइड अभी तो कल से ही सर्वर हम देख रहे हैं बता रहा है कि सर्वर अनेबल सर्वर अनेड़ तो आप लोग जिसका पैन है वो लोग अधार से जरूर लिंक करा लें अभी तो एक हजार रुपे लग रहा है बाद में कितना लगेगा इसका कोई भरोसा नहीं है तो इसलिए पैन काड़ से अधार को जरूर लिंक कर लें और